कंडीशन अभी जो कुछ पेशेंट सिक थे उनको ओ टी में लेके उनका ट्रीटमेंट वगैरह किया सारा।
कितने सीवियर हैं उसके?
बाकी जो स्टेबल पेशेंट हैं उनको फिलहाल इधर ही रखा हुआ है हमने।
सीरियस
दिन करीब छः बजे के आसपास ऐसा दुर्घटना हुआ है और आतंकवादी करीब सात आठ के आसपास थे।
सात आठ क्या
हाँ, जो कि मतलब उन्होंने अटैक किया तुरंत बस पर और बस पर लगातार गोलियां बरसाते रहे और बस जो है अनियंत्रित होकर जो है नीचे खाई में गिर गई।
हम लोग बस में थे, पता नहीं कौन गोलियां धड़ाधड़ चलाने लगा। कुछ देर शांत हो हम लोगों ने जल्दी जल्दी बस से नीचे उतरा।
सर यही कहना चाहते हैं कि बस कुल मिला के उनको पकड़ा जाए और हम लोगों का सही जो है इलाज हो जाए, हम अपने घर चले जाएं।
मैं मौजूद हूँ, ये जम्मू जम्मू का गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल है। यहाँ पर चौदह जने हैं जो भर्ती करवाए गए हैं और तीस से अधिक ऐसे थे जो जख्मी हुए गंभीर रूप से और उनको अलग अलग जगह पर भर्ती करवाया गया है। इस जगह पर जम्मू गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में कुल चौदह जने हैं जिनको भर्ती करवाया गया और मेडिकल स्टाफ भी आ, आ, उनकी पूरी डिटेल के साथ आ, उनके आ, उपचार के लिए, उनके ट्रीटमेंट के लिए लगा हुआ है। आप, आपका क्या नाम है, कितने बजे इनको लाया गया था, यहाँ पे कितने जने भर्ती हैं?
मैं यहाँ पे स्टाफ नर्स हूँ, मेरा नाम पिंकी भगत है। और ये पेशेंट हमारे पास कोई आए थे शाम आठ बजे के करीब, आना स्टार्ट हो गए थे पेशेंट हमारे पास। एक्चुअली दो जगह पे एक्सीडेंट हुआ है, दो जगह से हमारे पास पेशेंट आए हैं कल के। एक तो जो बस एक्सीडेंट हुआ है, दूसरा फायरिंग वाले जो है, जो मिलिटेंट अटैक हुआ है वो वाले पेशेंट आए हैं।
कितने पेशेंट है वो मिलिटेंट अटैक वाले?
मिलिटेंट अटैक वाले हमारे पास फोर्टीन पेशेंट हैं जो हमारे पास एडमिटेड है, बाकी अदर वार्ड्स में भी एडमिट हैं पेशेंट।
सबकी कंडीशन कैसी है अभी और कितने सीवियर हैं उसके?
कंडीशन अभी जो कुछ पेशेंट सिक थे उनको ओ टी में लेके उनका ट्रीटमेंट वगैरह किया सारा। बाकी जो स्टेबल पेशेंट हैं उनको फिलहाल इधर ही रखा हुआ है हमने।
सीरियस इंजर्ड कितने हैं?
मोस्टली सीरियस ही हैं ये सारे पेशेंट, स्टेबल इनमें से कोई भी नहीं है, सीरियस ही पेशेंट है, बट अभी तभी तो इनको इमरजेंसी में रखा हुआ है हमने। हाँ जी।
ठीक है, तो ये आप देखिए कि चौदह जने इसमें से हैं और जो ज़्यादा आप देखिए कि घायल हैं उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि कैसे ये आ, अभी आपकी हालत कैसी है, अभी आप बातचीत कर सकते हैं?
जी हाँ,
क्या हुआ था, आपको कितना याद है, कैसे इंसिडेंट हुआ और क्या देखा आपने?
हम सिकोड़ी से दर्शन करके आ रहे थे, वहीं पे मतलब जैसे आतंकवादियों ने गोली फायर किया और बस पे लगी गोली, बस डिसबैलेंस होके खाई में गिर गई। उसके बाद भी उन्होंने गोली चलाना बंद नहीं किया।
कितने जने थे आपने देखे, कितने जने?
सर ये हम लोग ने नहीं देखा। जब हम लोग ये कैसे देख पाते, जब हम लोग बस के अंदर, जब खाई के नीचे बस आ गई तो हम कैसे देख सकते थे?
उन्होंने बस के आगे आके फायरिंग की।
नहीं, आगे पीछे सब जगह थे वो।
अच्छा,
हाँ, तो जब बस डिसबैलेंस हुआ तो सीधे जाके डायरेक्ट खाई में गिर पड़ा।
कितने जने थे कुल बस में, कुछ आपको याद हो?
हाँ, बस में चालीस लोग थे, बच्चों को छोड़ के, दो चार बच्चे भी एक्स्ट्रा थे।
आपको कहाँ कहाँ चोट आई है?
हमारे हाथ में, हमारे पैर में।
और आपके साथ कौन है? आप परिवार के साथ
हमारे परिवार में हमारे हस्बैंड हैं, वो हमारे देवर हैं, हमारी ननद नंदोई अभी हम हम यूपी गोंडा।
कौन सी जगह से आए हैं आप? यूपी से। और ये बस आपने वहाँ शिवखोड़ी से की थी?
जी हाँ, हमने कटरा से बुक किया था बस।
हम्म हम्म
वहीं पे शिवखोड़ी दर्शन के लिए गए हुए थे, वापस आ रहे थे दर्शन करके।
हम्म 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 बच्चे भी आपके साथ?
जी जी हाँ, हमारे बच्चे भी हैं।
हम्म
बस आप लोग से यही रिक्वेस्ट है कि हमको घर पे पहुंचा दिया जाए।
क्या नाम है आपका बेटा?
पलक गुप्ता।
आप भी थे बस में जब कैसे चोट आई?
हम लोग बस में थे, पता नहीं कौन गोलियां धड़ाधड़ चलाने लगा। कुछ देर शांत हो हम लोगों ने जल्दी जल्दी बस से नीचे उतरा। को बहुत लोग बस में भी थे। हम लोगों ने नीचे उतर के थोड़ी देर में कैसे लेटे हुए थे वो,
हम्म
और फिर उसके बाद में हम लोगों ने फिर उसके बाद कुछ देर गोलियां नहीं चली। फिर उसके बाद में गो, फिर गोलियां नहीं चली, हम लोग खाई में गिर पड़े क्योंकि टायर में लग गया था गोली एक, तो इस वजह से डिसबैलेंस हो गया, हम लोग खाई में गिर गए। फिर उसके बाद जब हम लोग जब हमारा जो सिर है वो जो बस के उसके नीचे आ गया था, सीट के नीचे, इसी वजह से हम बहुत परेशान थे। मेरे डैडी निकाले मुझको जो उधर हैं, और मेरी मम्मी ये है, और जो हमने जल्दी से निकल के फिर उसके बाद बहुत तेज तेज गोलियां चलाने लगे। अगर अगर हम लोग बैठे नहीं होते और अगर वो लोग ऊपर आ जाते तो आज हम ये इस अस्पताल में और इस गंभीर में हम नहीं रह पाते।
कहाँ से आए हो आप?
यूपी गोंडा।
कितने जने थे? सभी यूपी से?
नहीं, सब लोग यूपी से नहीं थे। हमारे फूफा थे, बुआ थी, मेरे मामा थे, जो भी उनका पता नहीं लग रहा है वो कहाँ पे हैं। मेरे डैडी थे, मेरे अंकल थे और मेरा भाई था। तो डैडी अंकल सब लोग हैं यहाँ पे, बस सिर्फ मेरे मामा नहीं है।
आपका नाम, उम्र कितनी है आपकी? कितनी साल?
नाइन, हम फोर्थ में गए हुए हैं।
कौन सी क्लास में पढ़ रहे हो?
जी सर, हम भी इसमें समय थे।
क्या क्या नाम है आपका?
हमारा नाम देवी प्रसाद गुप्ता है।
आप भी बस सफर कर रहे थे उस समय, क्या हुआ क्या था और कितनी देर बाद हुआ था जब ये शिफ्ट हो?
जी। इस बात यह है, शिवखोड़ी से साढ़े पाँच बजे चले हैं और रास्ते में करीब छः बजे के आसपास ऐसा दुर्घटना हुआ है और आतंकवादी करीब सात आठ के आसपास थे।
सात आठ क्या
हाँ, जो कि मतलब उन्होंने अटैक किया तुरंत बस पर और बस पर लगातार गोलियां बरसाते रहे और बस जो है अनियंत्रित होकर जो है नीचे खाई में गिर गई। और काफी
उन्होंने सड़क पर आकर किया या जंगल में से फायरिंग कर रहे थे?
नहीं, सड़क पे आके करके सड़क पे आके करके उन्होंने आगे पीछे चारों तरफ से उन्होंने किया।
सड़क पे आकर, आगे से आगे पीछे सब जगह।
और जब गोली की तड़तड़ाहट की आवाज़ हुई तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि लगता है बस के अंदर जो है शॉर्ट सर्किट हुआ, जिस वजह से ऐसा कुछ हो रहा है। लेकिन कुछ समझते ही देर लगी कि इससे पहले जो है टायर उसका ब्लास्ट हो गया और अनियंत्रित होकर बस जो है खाई में जाके गिर गई।
और ऐसा लगा कि अभी, और फिर इसके बाद जब बस अनियंत्रित होकर नीचे गिरी, उसके बाद आतंकी जो है नीचे भी खाई में भी गए और उन्होंने कर, करीब मान के चलिए कि पाँच मिनट तक गोलियां बरसाते रहे।
अच्छा, खाई में भी गए।
जी, पाँच मिनट तक गोलियां बरसाते रहे। और इस पर ये हुआ कि अभी सभी को मार डालेंगे। हमने सभी के मतलब इतना कहा कि आप सब लोग शांत रहिए, इनको ऐसा लगे कि सभी लोगों की, की मतलब मृत्यु हो चुकी है। जब पाँच मिनट बाद, सात मिनट बाद जब ये सब हो गया, तब आतंकी वहाँ से गए। अब तब तक भी हम लोग जो है किसी तरीके से कॉल किए,
आपको कितनी देर बाद निकाला गया जब वो चले गए वहाँ?
मान के चलिए कि करीब पंद्रह बीस मिनट बाद जी स्थानीय लोग कुछ दो चार लोग आ गए थे।
लोग आ गए थे वहाँ पे?
उसके बाद पुलिस भी करीब पंद्रह बीस मिनट के बाद आ गई थी। हाँ, उसके बाद हम लोगों को बाहर निकाला गया, फिर एम्बुलेंस की सहायता से जो है हॉस्पिटल पहुंचाया गया।
और आप यहाँ आठ बजे आ गए थे?
जी, आठ बजे यहाँ पे नहीं आए हैं, यहाँ पे हम करीब बारह बजे आ गए हैं, बारह बजे आए हैं।
कितने? अच्छा, बारह बजे।
जी सर।
तो बाकी लोग कहाँ कहाँ से थे? जानते थे आप सभी एक दूसरे को?
सर हम तो हमारे परिवार के साथ में हम आठ लोग थे, जो हमकी गोंडा यू पी से हैं। उसके बाद कुछ लोग बलरामपुर से थे, कुछ लोग और कहीं अदर मतलब थे। सब लोग एक साथ करीब उस बस में चालीस लोग सवार थे।
और आप आ कहाँ रहे थे?
हम यहाँ से शिवखोड़ी से कटरा के लिए आ रहे थे।
वैष्णो देवी के लिए?
जी, वैष्णो देवी यात्रा हो चुकी थी, हम लोग शिवखोड़ी के दर्शन करके वापस आ रहे थे कटरा के लिए। जहाँ पे हम लोगों का होटल था, उसी होटल में के लिए आ रहे थे अपना।
जब उन्होंने गोलियां चलाई आतंकवादी, तो वो शीशों पर भी लगी, मतलब सब जगह लगी।
शीशे भी टूटा और जो उसका बॉडी स्ट्रक्चर है बस का, उसको भी सारे छेद हो गए हैं। इस वजह से लगा कि उन्होंने सब टारगेट हम लोगों पे बनाया गया था।
क्या कहना चाहिए आप, मतलब ये पूरे
सर यही कहना चाहते हैं कि बस कुल मिला के उनको पकड़ा जाए और हम लोगों का सही जो है इलाज हो जाए, हम अपने घर चले जाएं।
अभी इलाज कैसा हो रहा है?
अभी तो फिलहाल ठीक है, अब आगे के लिए हो जाए। और हमारे जो मतलब बैग वगैरह रखे हैं होटल में, वो हमारे चले आए और हम लोग जितने भी साथी लोग सही से हम, हम अपना ट्रीटमेंट हो जाए और हम अपने अपने घर चले आए।
आ, मतलब कितने लोग थे जिनकी ऑन the spot death हो गई थी? अगर आप
आ, सर जानकारी वैसे नहीं, लेकिन वैसे कुल मिला के चार लोगों की नॉन स्पॉट मृत्यु हो चुकी है। जी
आपके परिवार के लोग सभी यही हैं या
नहीं, एक एक सदस्य हैं जिनकी जो अभी जानकारी हमको नहीं है। जी, हमारे हम, हम सात आठ लोग थे, जिसमें से सात लोग प्रेजेंट टाइम में इस समय हॉस्पिटल में हैं, लेकिन एक लोग नहीं है।
और क्या देखा आपने वहाँ पे जब फायरिंग हुई उसके बाद?
सर फायरिंग में देखा कि मतलब वो सिर्फ जो है टारगेट बनाए थे कि इन लोगों को मारना है, लेकिन ये नहीं स्पष्ट हो पाया कि मतलब क्या है। और वो चेहरे पर कुछ लोग मास्क वगैरह लगाए हुए थे, इसलिए स्पष्ट भी नहीं हो पाया कि कौन से थे कैसे थे। और इतना समझते देर लगती कि बस जो है खाई में गिर चुकी थी। हम लोग को समझ नहीं पाए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।